कल्की अपने सास लाजो के साथ बाजार से कुछ कपड़ों की खरीधारी कर रही थी लेकिन लाजो को घर जाने की जल्दी लगे हुई थी अरे कलकी जल्दी करो ना मेरी सासुमा आने वाली है आज गाउं से हाँ सासुमा लेकिन जल्दबाजी में कहीं कटे फटे कपड़े ना आ जाए थोड़ा रुकिये तो कपड़े छोड़ो और जल्दी कर देख चार बजने वाले हैं अगर हम घर में नहीं मिलेंगे तो बहुत कुछ सुनाईगी वो दरसल आज कलकी की सास की सास यानि कलकी की दादी सास आ रहे थी और लाजो इसलिए जल्दी मचा रहे थी जितने ले लिये काफी है अब चल अच्छा ठीक है कपड़े में ने ले लिये हैं चली चलते हैं बस पैसे दे आऊं कलकी पेमेंट कर देती है और फिर दोनों घर पहुंचाती है अच्छा हुआ अभी आई नहीं सासुमा हाँ बस आती ही होंगे हाँ मयूरेश लेने गया है और थोड़ी दिर में कलकी की दादी सास उशा कलकी के पती मयूरेश के साथ गाउं से आ जाती है और उनके साथ एक लड़की भी है जिसका नाम गुड़ी है और वो तेई साल की है दरसल उशा की जित थी कि वो गुड़ी की शादी अपने छोटे पोते कुशल के साथ करवाई की और दादी कैसा लग रहा है दादी आ गई कैसी है आप बढ़िया ये कुशल नहीं दिखाए दे रहा माजी आ जाएगा वो भी अच्छा कलकी जा और वो कपड़े लेकर आतो जी सासुमा अभी लाई और कलकी कपड़े लाकर अपनी सासुमा को देती है और लाजो वो कपड़े उशा को देती है माजी ये आपके लिए और गुड़ी के लिए बहुत बहुत शुक्रिया माजी अच्छा गुड़ी खोल कर देख ले तौफे को पसंद तो है ना जी दादी मा और गुड़ी साडी का बॉक्स खोलती है और देखती है कि साडी बहुत अच्छी है लेकिन तभी उशा की नजर उसमें लगे एक कट पर पड़ती है अरे ये तो यहां से फटी हुई है अरे माजी ये कैसे अरे ये तो क्या तेरी होने वाली छोटी बहु यहां लाजो फिर से सारी गलती कल्की पर डाल देती है तभी कुशल भी वहां आ जाता है मैंने कब किया कल्की ये सही नहीं किया तुने क्या बात है तेरा घर के कामों में मन नहीं लगता क्या नहीं दादी जी ऐसी बात नहीं है तो फिर कैसी बात है तो अपनी देवरानी की बेज़ती करना चाहती है अरे दादी मा छोटी सी बात का क्या बतंगर बना रही हो वही तो जाने दो ना कल की इंसान है और गलती तो इंसान से होती है ना चुपकर वो जान पूछ कर लाई है नहीं मयूरेश जी आप इनको ऐसे जवाब मन दीजे नहीं नहीं दो दो जितना जवाब देना है दो यही सब सुनने के लिए तो मैं आई हूँ यहाँ जाने दीजे दादी जी छोटी सी तो बात है हम ठीक है अब मैं अपने कमरे में अराम करने जा रही हूँ उशा घुससे में वहाँ से चली जाती है एक हफते बाद ही एक मंदिर में घरवालों के बीच गुड़ी की कुशल से शादी हो जाती है और कुशल अपनी शादी से बहुत खुश है चल लाजो अब तो खुश है ना तो तेरे छोटे बेटे की भी शादी हो गई कुशल का कद कम है और लड़की नहीं मिल रही थी मुझे तो बड़ी चिंता थी लेकिन मैंने तुझसे कहा था ना कि कुशल को बहुत अच्छी लड़की मिलेगी और देख ढून दी मैंने हाँ माजी मेरा बेटा किसी से कम थोड़ी है दरसल गुड़ी उशा के गाउं की एक सीधी साधी गरीब घर की लड़की थी जिसका इस दुनिया में उसके पिता के अलावा और कोई नहीं था उसके पिता की अच्छाई और इमानदारी देखकर ही उशा गुड़ी को अपने घर की बहु बनाने के लिए तयार हुई थी हाँ और क्या अच्छा अब ये बता की माहिरा की शादी कब करेगी तू अरे दादी मा अभी मिरी उम्री क्या है अभी मुझे शादी वादी नहीं करने हाँ ननच जी जादा जल्दी मत ही करना शादी हाँ हाँ अब तूने तो खुदने शादी 29 साल में की है इसलिए तू दूसरों को भी यही करने के लिए बोली गी ना नहीं दादी मा आजकल जमाना बतल गया है लड़की कुछ बन जाए और उसके बाद ही शादी करे तो अच्छा है देख मैं तुझसे उम्र में बहुत बड़ी हूँ मेरा बहुत तजुर्बा रहा है इसलिए तू मुझे सिखाने की बिल्कुल भी कोशिश मत करना समझी अरे कलकी चुप हो जा अरे तूने तो दी है इसे इतनी हिमत जब से आई है पटर पटर बोल रही है एक तो मेयोरेश से उम्र में तीन चार साल बड़ी है और उपर से इसका घमन देखो अरे दादी मा आपी क्या-क्या बोल देती हो और ये सब सुनने के बाद कलकी को बहुत बुरा लगता है और वो रोते हुए वहां से चली जाती है अब मैं क्या करूँ मयोरेश इसके पीछे पड़ा हुआ था मैं थोड़ी चाहती थी कि उम्रे में बड़ी लड़की से उसकी शादी हो अरे तो क्या हो गया भाबी इतनी पड़ी लिखी है और समझदार है सबसे बड़ी बात उनका व्यवार बहुत अच्छा है जादा उसकी तरफतारी मत कर तू अच्छा माहिरा ये बता कि कहीं तेरा कोई दोस्त वोस्त तो नहीं है मतलब बॉइफरेंड अरे नहीं मा कैसी बाते कर रहे हो आपको तो पता ही है मैं अभी जॉब के लिए परिशान हूँ पहले तो मुझे अपना करियर बनाना है हाँ अच्छी बात है अब मैं जा रही हूँ अपने कमरे में माहिरा अपने कमरे में जाती है और अपने बॉइफरेंड के बारे में सोचने लग जाती है अगर मैंने इनको जयेश के बारे में बता दिया तो ये तो मेरे पीछे ही पढ़ जाएंगे इसलिए चुप रहना ही सही है जयेश माहिरा का बॉइफरेंड है दरसल माहिरा का प्लान था कि उसकी जॉब लगने की बाद वो जयेश से शादी कर लेगी वहीं दूसरी और उशा लाजो के बहुत कान भर रही है देख तू अपनी बेटी को संभाल ले मुझे तो उस पर शक होता है कहीं आलतु-फालतु लड़के से शादी कर ली तो उसकी जंदगी बरबाद हो जाएगी हाँ और ये सब तेरी बड़ी बहु कलकी का ही असर है वही तो मैंने मयूरीज से कहा था कि अरीज मैरीज कर ले लेकिन नहीं उसे तो लव मैरीज ही करनी थी बहन पर असर तो पड़ेगा ही भाई की हरकतों का हम चल छोड अब जाओ और आराम कर हाँ माजी कुछ दिन बाद गुट्टी उशा के बैरों की मालिश कर रही है लाजो भी वही थी तब ही उसके कमरे में कलकी आती है माजी मैं जा रही हूँ हम जाओ कहां जा रही हो वो दादी मा मेरा जॉब इंटरव्यू है आज बहुत बड़ी कमपनी है अगर जॉब लगी तो बहुत अच्छा होगा वाँ वाँ हमारे घर की किसी भी बहु बेटी ने आज तक नौवरे नहीं की है लेकिन दादी सासुमा जमाना बदल चुका है मैंने तुझसे पहले कहा था कि तुम मुझे सिखाने की कोशिश मत किया कर तुने इस घर में शादी की है तो इस घर के नियम कानून भी मानने होंगे समझी सासुमा आप तो कुछ कहिए अब मैं क्या कहूं मेरी सासुमा मना कर रही है तो उनकी बाद भी तो सुननी होगी उनकी बाद तो नहीं टाल सकते न हम पर माची चुप हो जा, बहुत बत्तमीज है तू एक इस गुड़ी को देख, दिन भर कितना काम करती है अपनी सास और दादी सास की भी देखवाल करती है दादी मा इसमें बत्तमीजी कैसी बलकि इससे तो घर वालों का ही नाम होगा वावा, कलेक्टर बनने वाली है क्या तू बहार जाएगी, नजाने क्या क्या करेगी और उपर से घर की बदनामी करवाएगी वो अलग दादी मा प्लीज चुप हो जाएए ये सब मत कहिए देख ले लाजो, इससे अभी भी बात नहीं समझ में आ रही कलकी उनकी बात नहीं मानती और इंटर्व्यू देने के लिए चली जाती है वहीं लाजो मनी मन खुब खुश हो रही थी हम, अच्छा हुआ कलकी को तो मेरी सासु माही ठीक करेगी हाहा शाम के वक्त कलकी इंटर्व्यू देकर घर आ जाती है क्या हुआ कलकी, सब ठीक तो है न और तुम्हारे इंटर्व्यू का क्या हुआ उन्होंने रिजेक्ट कर दिया अच्छली मैं उनके सवालों का जवाब सही से नहीं दे पाई नवस हो गई थी लेकिन ऐसा क्यों हुआ और कलकी मयूरेश को सुबह ही सारी बात बता देती है शायद इसी वज़े से मेरा माइंड थोड़ा डिस्टर्व हो गया था अच्छा लेकिन तुम इतनी टेंशन मत लो मैं तो जॉब करता ही हूँ न तुम जॉब नहीं भी करोगी तो भी कोई बात नहीं है लेकिन मयूरेश आने वाले समय में बहुत खर्चे होने वाले हैं हमारे बच्चे होंगे और उनके लिए भी तो हमें सोचना होगा न दरसल लाजो अपने बड़े बेटे मयूरेश के हमेशा कान भरा करती थी और उसे यही समझाती थी कि वो कलकी को नौकरी ना करने थे बस इसी चीज का असर अब मयूरेश पर दिखाई दे रहा था अरे कलकी तुम अभी से इतना मस्तोचो आगे की आगे देखेंगे हैने दो जौब मयूरेश तुम ऐसा कहोगे मैंने सोचा नहीं था शादी से पहले तो तुम कहते थे कि तुम मुझे बहुत सपोर्ट करोगे लेकिन अब क्या हो गया अरे वो बात शादी से पहले की थी अब बात अलग है और ये कहकर कलकी रोते हुए वाश्रूम के अंदर चली जाती है मयुरेश उसे मनाने के लिए दर्वाजा खट-खटाता है कलकी, कलकी, सुनो तो, देखो मुझे गलत मत समझो आप अभी जाओ यहां से, प्लीज इस तरह पती-पत्नी के रिष्टे में थोड़ी दरार आ चुकी थी तभी अगली दिन माहिरा को किसी और औरत की कॉल आती है कौन बोल रहे हैं यहांप? ये सब बताने के लिए मेरे पास टाइम नहीं है मैंने तुमें कॉल एक रास की बात बताने के लिए की है क्या? कौन सा रास? और वो औरत माहिरा को कुछ ऐसा बताती है जिससे सुनकर माहिरा के होश ओड जाते हैं नहीं नहीं ये जूट है अगर यकीन नहीं होता तो पुराने मंदिर के पीछे वाले खंडर के पास आ जाना वहां तीसरे कमरे में एक बड़ा लिफाफा होगा जिसमें सारे सबूत है इतना कहकर औरत फोन कार्ट देती है वहीं माहिरा बिचारी बहुत परिशान हो जाती है तो आखिर उस औरत ने माहिरा को ऐसी क्या बात बताई थी जिससे सुनकर उसके होश उड़ गए थे और क्या कल की अपने सपने पूरे कर पाएगी और ये कहने के बाद वो तुरंथ ही पुराने मंदर के लिए घर से निकल जाती है वहीं दूसरी और कल की किचन में खाना बना रही है और थोड़ी टेंशन में है क्योंकि वो इंटर्व्यू में पास नहीं हो पाई थी तब ही उशा और लाजो वहां आ जाती है अरे जरा तेज हाथ चला इतनी देर हो गई है खाना कब बनेगा तेरा कैसे मू लटकाई खड़ी है वही तो अरे इंटर्व्यू पास करने के लिए थोड़ा टैलेंट भी तो होना चाहिए पता नहीं क्या पढ़ाई लिखाई की है इसने कुछ नहीं किया सब जूट ही बताया है मैं तो कहती हूँ चुपचाप घर में बैठी रह तेरे से नहीं होने वाला ये सब अरे कहीं नकली डिग्री तो नहीं है इसके पास हाँ और दोनों सास भव ऐसे ही कल्की का मजाग बना कर वहाँ से चली जाती है बिचारी कल्की कुछ नहीं बोलती और आखों में आसू लिये हुए रह जाती है तब ही गुड्डी कल्की के बास आती है दीदी आप रोये मत सासुमा और दादीमा की बातों को दिल पर मत लगाया करो आपको तो पता ही है कि दोनों को जादा बोलने की आदत है हाँ गुड्डी मैंने इसे लिए उनको कुछ नहीं कहा अगर मैं कुछ बोलती तो और भी प्रॉब्लम बढ़ जाती हाँ वही तो अच्छा ये सब छोड़िये गुलाब जामून रखे हैं फ्रिज में खा कर देखो मैंने बनाए हैं कल की फ्रिज में से गुलाब जामून निकाल कर खाती है हम् डिलेशियस डिलेशियस क्या होता है इसका मतलब होता है बहुत ही स्वादिश्ट जितनी ये देखने में अच्छे लग रहे हैं उतने ही खाने में भी अच्छे हैं और इसकी बाद दोनों फिर से अपने किचन के काम में लग जाती है थोड़ी देर बाद गुड़ी और कल की अपनी सास और दादी सास को खाना परोसने लग जाती है अरे क्या हुआ अभी तक माहिरा घर नहीं आई माजी आती है होगी किसी जरूरी काम में फस गई होगी अरे ऐसा कौन सा काम है जो अभी तक नहीं आई पाँज घंटे हो गए हैं एक घंटे पहले तुने कहा था कि बस आती होगी लेकिन अभी तक नहीं आई तब ही माहिरा घर पर आ जाती है वो परिशान लग रही थी और उसने अपनी दादी मा की ये सारी बाते सुन ली थी दादी आपको मेरी इतनी जासूसी करने की कोई जरूरत नहीं है मैं अपने कॉलेज के काम से गई थी अच्छा लेकिन पर्सों ही तो तुने बताया था कि तरह कॉलेज खतम हो गया है फिर अब क्या रह गया अब आपको कैसे पता होगा कि कॉलेज में कितने काम होते हैं मेरे रिजल्ट में कुछ गलत हो गया था बस इसी काम से कॉलेज गई थी माहिरा ये क्या तरीका है अपनी दादी मा से सही से बात करो हाँ देखा मैंने पहले ही बोला था कि लड़की है ज्यादा सर पर मत चड़ा हाँ हाँ दादी मा आप तो बोलेंगी ही एक आपका तो हग है बोलने का बाकी सब चुप रहने चाहिए बस इतना कहके माहिरा घुसे में अपने कमरे में चली जाती है बेटा माहिरा सुन तो यहां तो आ अरे जाने दे थोड़ी देर में उसका घुसा ठंडा हो जाएगा ज्यादा पूछ पूछ कर सर पर मत चड़ा उसे लेकिन माजी बोला ना चुप रहे अब चुप चाप खाना खा और मुझे भी खा लेने दे शांती से वही माहिरा अपने कमरे में बिस्तर पर बैठी हुई बहुत रोती है तभी कल की उसके पास आती है ननत जी क्या हो आपको मैं देख रही हूँ जब से आप बहार से आई है तब से बहुत दुखी लग रही है आखिर क्या बात है बताईए तो कुछ नहीं भावी आप जाईए अब यहामें किसी से बात करने का मन ने कर रहा है अरे लेकिन ननत जी आप अपनों को अपना दुख नहीं बताएंगी तो किसे बताएंगी कि आप हमें अपना नहीं समझती नहीं भावी ऐसी बात बिल्कुल नहीं है तो कैसी बात है वो दरसल मुझे पता लगा है कि मैं मा की अपनी बेटी नहीं हूँ बलकि गोदली हुई बेटी हूँ क्या ये सब किसने बताया आपको पता नहीं एक औरत न बाग है और वो दाग उस बच्चे के हाथ में भी है और उस ओरत को मेरे बच्पन की बहुत सारी बाते भी पता है क्या हाँ भावी ये बात बिल्कुल सच है और माहिरा बहुत रोती है वही कलकी उसे बहुत समझाती है माहिरा उस ओरत ने तुम्हें सारी बाते क्यों कुछी दिनों बाद कलकी को एक बहुत अच्छा जॉब आफर मिलता है और वो जॉब इंटर्व्यू के लिए तैयार हो रही थी लाजो और उशा उस वक्त घर पर नहीं थे अच्छा मैं जा रही हूं माहिरा मा को बता देना हाँ भावी आप जाईए all the best thank you कलकी बाहर निकलन नहीं वाली होती है तभी उशा और लाजो वहां पहुंच जाती है देख ले तुझे बिना बताय जा रही है वो दिन दूर नहीं जब तेरी कोई इज़त नहीं करेगा इस घर में आप बिल्कुल सही कहती है माजी वैसे अभी भी कौन सी इज़त है सब को तो करनी अपनी मन मर्जी ही है ना भला मैं कौन होती हूँ हाँ अब बस वो दिन दूर नहीं जब तुझे इस घर का नौकर बना दिया जाएगा देखना तो आप क्या चाहती है कि वो जौब इंटर्वी पर ना जाए ननजी प्लीज कुछ मत बोलो बोलू कैसे न भाबी आप कुछ बोल नही तो इसका मतलब ये नहीं कि आपको कुछ भी बोल दिया जाएगा हाँ बोल बोल जुबान तो एकदम कैंची की तरह चलती है इसकी देख लो लाजो कहीं ये चीज तुझ पर एक दिन हावी ना हो जाए हाँ इस कलकी ने मेरी बेटी को अपनी तरफ कर लिया है इसलिए आज सासुमा मुझे जाना होगा मैं चलती हूँ आप जाईए भावी कलकी इंटरव्यू के लिए चली जाती है और माहिरा अपने कमरे में चली जाती है वहीं लाजो को बहुत गुस्सा आ रहा था कि माहिरा अपनी भावी का साथ दे रही है देख लाजो अपनी बेटी की शाद के बाद कोई भी नौकरी कर लेगी हाँ सासुमा बात तो आप सही कह रही है बस मुझे डर लग रहा है कि कहीं इसका कोई लड़का दोस्त ना हो हम चिंता मत कर ये तो पता लगा ही लेंगे हम लोग और ये सब कलकी का ही असर है और क्या उसी से तो लव मैरिज करने की सीख मिल है माहिरा को हाँ एक इसने भी परिशान करके रखा है हमें और दोनों मिलकर ऐसे ही कलकी की बुराई करती रहती है खेर शाम हो चुकी है और दूसरी और कलकी का सिलेक्शन हो जाता है थांक यू गॉड थांक यू सो मच बहुत खुश हूँ मैं कलकी खुश होते वे ऑफिस स निकल कर आटो में बैटती है और घर के लिए निकल जाती है घर पहुँच कर वो अपने पती को सारी बात बताती है अब तुम प्लीज कुछ और मत बोलना मुझे पता है कि तुम नहीं चाहते कि मैं जॉब करूँ अरे ऐसी बात नहीं है अब मिल गई जॉब तो करी लो ले खेर एक महीना ऐसे ही बीच जाता है तभी एक दिन कलकी ऑफिस के लिए लेट हो रही थी तो वो जल्दी जल्दी सीडियों से नीचे उतरती है कि तभी उसका पैर फिसल जाता है और वो पेट के बल गिर जाती है आह आह भाबी मयूरेश वया जल्दी आओ जेठानी जी जाता है उशा घर पर ही थी वही डॉक्टर उन सब को एक शोकिंग बात बताता है जिससे सुनकर सभी के होश उड़ जाते हैं वही मयूरेश को तो इस बात पर यकीनी नहीं होता और वो रोनी लगता है नहीं ये नहीं हो सकता भगवान अमारे साथ इतना बुरा नहीं कर सक संभाल बेटा अपने आपको, ऐसे नहीं रोते, भाईया संभालिये आप, भगवान पर वरोसा रखिये, सब ठीक हो जाएगा, हाँ जीट जी, तो आखिर डॉक्टर ने ऐसा क्या बताया था, जिसे सुनकर सभी के होश उड़ गए थे, और क्यूं मयूरेश इतना दुखी हो गया था, मा, देखो न, क्या हो गया, हमारा बच्चा, जब कलकी को पता चलेगा, कि उसका बच्चा, मत रो बेटा, मत रो, भगवान पर भरोसा रख, फिर से कलकी की गोद भरेगी देखना, दरसल डॉक्टर ने बताया था कि कलकी दो महिने की प्रेगनन थी, और पेट के बल गिरने की कारण उसका मिस कैरेज हो गया है, हाँ भईया, होसला रखिए, हाँ जेट जी, इश्वर ने चाहा तो फिर से जठानी जी की गोद भर जाएगी, लेकिन मेरे साथ ही ऐसा क्यों हुआ, कलकी सुरेगी तो टूट जाएगी ये भी, भईया, नियती को कोई नहीं टाल सकता, जो हुआ बुरा हुआ, लेकिन आप देखना, आगे अच्छा होगा, और सभी लोग मयूरेश को बहुत समझाते हैं, वही थोड़ी देर बाद कलकी भी होश में आ जाती है, भईया, आप भाबी से बात कीजे, हम सब बहार जा रहे हैं, हाँ, आप अकेले में बा कैसे पलट गई, हे भगवान, ये आपने क्या किया, मैंने किसी का क्या बिगारा था, नहीं कलकी ऐसा मत सोचो, जो भी हुआ वो सिर्फ एक एक्सिडेंट था, तुम तो एक अच्छी बहु और पत्नी हो, खुद को समझालो, मैं तुमें ऐसे नहीं देख सकता, अगर तुम मैं ऐसे दुखी होगी, तो मैं भी तूट जाओंगा, मैं यूरेश, मैं आपको आज ही प्रेगनेंसी की खुशकबरी देने वाली थी, लेकिन इससे पहले ही सब हो गया, क्यों हुआ ऐसा, कलकी, प्लीज, चुपो जाओ, आखिर जैसे तैसे करके, मैं यूरेश उसे संभा जालता है, शाम तक कलकी के साथ सभी घर आ जाते हैं, कलकी काफी उदास रहने लगती है, और वो कमजोर भी हो गई थी, घर का सारा काम भी गुड़ी ही करती थी, अरे लाजो देख तो, अब तो तेरी बड़ी बहु की तब्यट ठीक हो गई है, अब तो कुछ काम करी सकती ह है न, देख तो, सारा काम गुड़ी को करना पड़ रहा है, वो भी तो इनसान है, कोई मशीन थोड़ी है, हाँ तो, अब मैं क्या कहूं, अगर उसको कुछ कहूंगी तो मयूरेश को बुरा लग जाएगा, क्या करें, उस घटना के बाद कलकी को तो वज़े मिल गई है चु हाँ, चल देखते हैं, अच्छा, ये बता कि माहरा के लिए कोई लड़का मिला या नहीं, वो किरंड से तुने बात की तो थी, लड़के के लिए, हाँ, एक लड़के के बारे में बताया है, उसका नाम नीरज है, उसके कपड़े की चार-पांच दुकाने हैं, बहुत पैस चाहिए, हाँ, तो जल्दी से बुलाना लड़के वालों को घर में, देरी किस बात की है, हाँ, किरंड ने बताया कि लड़का अभी किसी काम से साथ दिनों के लिए कश्मीर गया हुआ है, जैसी वो आता है, वैसी वो बात करेगी, और हमें बता देगी, चल, ये तो चाहिए, दादी मा, जरा यहां आये, और तभी उशा और लाजो भी वहां आ जाती है, उनकी आखे भी फटी की फटी रह जाती है, दरसल माहिरा और जैश मंदिर में शादी करके घर आ गए थे, तौबा तौबा, देख, करवा ही आई मो काला, पता ही था मुझे तो, हे हमेशा खुश रखेगा, हाँ सासुमा, मैं माहिरा को हमेशा खुश रखूँगा, मैं माहिरा से बहुत प्यार करता हूँ, आरे बस बस, ज्यादा डायलोग बाजी करने की ज़रत नहीं है, तुम जैसे लड़कों को अच्छे से जानती हूँ मैं, तुम जैसे लड़के तो बात हवा में उड़ रही है तू? मुझे आप से तो कोई बात भी नी करनी दादी मा? लोगों की घर की दादियां इतना अच्छा ग्यान देती है और घर को जोड़े रखने की कोशिश करती है लेकिन आप तो उन सब का उल्टा ही करती है आप तो इस घर को तोड़ना चाहती ह माहिरा ऐसे मत बोलो वो बड़ी है माहिरा चुप हो जा ये कांड करके भी बोलते हुए शर्म नहीं आ रही तुझे? नहीं मैं चुप नहीं रहूँगी मैं कल की भावी नहीं हूँ जो चुप चाप सुन लूँगी बिचारी बड़ी भावी को तो आप दोनों नजाने क्य क्या क्या बोल देते हो और वो बिचारी चुप चाप सुनती रहती है लेकिन ये सब मेरे साथ नहीं चलेगा देख लेला जो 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 बात मैंने इसके लिए बोली थी वो सब बात आज बिलकुल सच हो गई है कर दिया इसने तेरा नाम बदनाम ये तो एकदम खोटी निकली ह हाँ मा जी मुझे यकीन नहीं हो रहा कि माहिरा कुछ ऐसा कर सकती है माहिरा तुने ऐसा क्यों किया मा प्लीज मत रो ये मैंने कुछ गलत नहीं किया है जैश एक बहुत अच्छा लड़का है देख ले ना आपको एक दिन इस पर गर्फ होगा मुझ पर यकीन कीजे मा सासु मा अब जो हो गया सो हो गया अब इन दोनों को अपना लीजिये अब तो शादी भी हो गई है इनकी चुप बिल्कुल चुप कलकी तू तो चुप रहे चुप चाप अपने कमरे में जा मा और बेटी के बीच में बोलने की कोई जरूरत नहीं है तुझे बेचारी कलकी रोते आशिरवाद लेने आई थी, जो मुझे नहीं मिला, आप दोनों को बहुत-बहुत शुक्रिया, खास कर दादी मा का शुक्रिया, अब चलते हैं हम दोनों, लगता है आज आशिरवाद नहीं मिलेगा इनसे, आज क्या, कभी नहीं मिलेगा, और दोनों वहाँ से निकल जाते है वहीं उशा अब लाजो के खूब कान भर रही थी, अगले दिन लाजो और उशा पुलिस स्टेशन पहुँच जाती है, सर, जैश ने मेरी बेटी को फसा लिया है, उसने बहला फुसला कर मेरी बेटी से शादी कर ली है, आप अभी उसे अरेस्ट कीजिए, हाँ साहब, उसे कॉल करिया और यहां बुलाईए, और उसे अच्छे से सबक सिखाईए, उसका नमबर देजिए, या लड़की का नमबर देजिए, लाजो अपनी बेटी का नमबर इंस्पेक्टर को देती है, वहीं इंस्पेक्टर माहिरा को कॉल करके, उसे और उसके ससुराल वालों को आप सब को गलत फैमी हुई है, मेरे बेटे ने ऐसा कुछ भी नहीं किया है, आरे शारम करो, जूट बोलते हो, बड़े आए। आपकी बेटी खुद ही कह रही है कि उसने शादी मर्जी से की है, तो कुछ नहीं हो सकता इस केस में, अरे अगर बेटी ने अपनी मर्जी से शादी करी है, तो इसमें आपको क्या परिशानी हो रही है, आप चुपचाब घर जाईए और अपने दोनों बच्चों को अपना ल अब तो आप दोनों बहुत खुश होंगे, ये सब हो गया है तो, आप दोनों ये कैसी बाते कर रहे हैं, हमारा बेटा बहुत अच्छा लड़का है, ये आपकी बेटी को हमेशा खुश रखेगा, अरे हाँ हाँ, जाओ जाओ, तुम्हारे जैसे बहुत देखें हमने, उश बता ही है उनके बारे में, नाराज है वो, चिंता मत करूं माहिरा, सब चीक हो जाएगा, कुछ दिनों बाद, रात के वक्त, उशा अपने कमरे में बैठ कर टीवी देख रही थी, कि तभी उसे ऐसा लगता है, जैसे कोई पर्दे के पीछे खड़ा है, और उसे ही देख रह बहुत डर जाती है, कौन है वहाँ, अरे कोई बोलता क्यों नहीं, कौन है वहाँ, तभी उशा पर्दा हटाती है, वहाँ एक लड़की थी, जिसने एक स्कार्फ से चेहरा ढखा हुआ था, उशा उस लड़की को देखकर बहुत डर जाती है, और चिलाती है, आह, कौन है, अचानक उशा बेहोश हो जाती है, उशा के चिलाने की आवाज सुनकर बागे घरवाले तुरंत उसके कमरे में पहुचते हैं, वो लड़की अब वहाँ नहीं थी, यह भगवान, मा जी, यह क्या होगे आपको, दादी मा, दादी मा उठिये, उठिये, इन्हें उठाओ भा की को देखकर इतना क्यों डर गई थी, तो उशा को जल्दी से हॉस्पिटर ले जाया जाता है, चिंता करने की कोई बात नहीं है, सब कुछ नॉर्मल है, थोड़ी दिर में इनको होश आ जाएगा, तब आप लोग इने घर लेकर जा सकते हैं, ओके डॉक्टर, थैंक्यू सो पता नहीं हमारे घर को किसकी नजर लग गई है, सब कुछ खराबी चल रहा है हमारे घर में, पहले माहिरा ने जैश से शादी कर ली, और अब देखो, सासुमा को ये हो गया, चिंता मत करें माजी, दादी मा बिलकुल ठीक है, वो तो ठीक है, लिकिन ये सोच रही हो कि आख थोड़ी देर में उशा को होश आ जाता है, होश आते ही वो पागल की तरद चिल्लाने लगती है, लाजो, लाजो, मुझे बचा ले, मुझे बचा ले, हाँ माजी, आप घबराइए मत, मैं हूँ आपके साथ, माजी, लेकिन हुआ क्या, वो, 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 पुश्पा, मुझे मुझे बचा ले, मुझे बचा ले, लाजो, नई तो वो मुझे मार डालेगी, हे भगवान, ये इतना क्यों डर रही है, गुड़ी आओ, मेरी मदद करो, इनको पकड़ने में, दादी मा, आप डरिये मत, आपका पूरा परिवार यहाँ है, आपके साथ, बताईए, आखिर गाउं की लड़की है, वो रात के तीन बजे किसी लड़के के साथ गाउं से भाग रही थी, लेकिन मैंने उन दोनों को भागते वे देख लिया था, इसलिए मैंने शोर मचा दिया, गाउं वाले उठ गे, और उन दोनों को गाउं से भागने से रोक लिया, लेकिन कुछ द गाउं वालों को जगा दिया था और उसका प्यार भी अधूरा रह गया था अरे माजी आप इतना मत सोचिये इसमें आपकी क्या गलती पता नहीं लड़का कैसा था क्या था आपने तो उसकी भलाई के लिए ही किया था ना ऐसा मत सोचिये और हो सकता है आप उस लड़की के बारे में बहुत सोच रही है तब ही ये सब हो रहा है हाँ दादी मा, आप पुश्पा के बारे में जादा मत सोचिए हाँ दादी मा, डरिये मत, हम सब आपके साथ है चलो, अब चलते हैं आज से, अब दादी ठीक है और सभी लोग उशा को लेकर घर चले जाते हैं लेकिन उशा अभी वी बहुत डरी हुई थी खेर, कुछ दिन बीच जाते हैं एक सुभे होती है और मयूरेश बिस्तर से उठता है वही कल की नहा दोकर तयार हो चुकी थी आज तो संडे है ना, इतनी जल्दी के उठ गई, तयार भी हो गई अरे संडे के दिन तो और भी ज़्यादा काम होता है बहुत सारे कपड़े थोने हैं, और बाहर के भी कुछ काम है अच्छा अच्छा, तुम तो इतनी बिजी हो गई हो, कि मेरे लिए अब टाइम ही नहीं है तुमारे पास तभी कल की मुस्कुराते हुए, मयूरेश की पास आकर बैठ जाती है अच्छा, तुम भी तो कितने बिजी रहते हो, मेरे लल्लू लाल अरे, मैं लल्लू नहीं हूँ मैडम नहीं नहीं, तुम तो मिरे लिए लल्लू ही हो मैडम, अगर मैं लल्लू होता न, तो तुमको बिल्कुल भी पटा नहीं पाता, समझी ये तो मानना पड़ेगा, बहुती चालू हो तुम, पता नहीं मैं भी क्यों पट गई तुमसे फस गई मैं तो बाबा अच्छा, फस गई, हाँ, यहाँ आओ अरे, क्या कर रहे हो, छोड़ो भी, क्या कर रहे हो अपनी पत्नी को प्यार कर रहा हो, और क्या, इसने क्या बोराई है तभी अचानक, किचन से उशा की चिल्लाने की आवाज आती है आह, जल गया मेरा हाथ, आह कलकी और मयूरेश भाग कर जाते हैं, और देखते हैं कि उशा अपना हाथ पकड़े होई खड़ी थी सामने एक बरतन में गर्म पानी रखा हुआ था क्या हुआ दादी मा, दादी क्या हुआ हाथ पर देख, देख तेरी पत्नी की वज़े से ही हुआ है, इसने पानी गर्म करके बरतन में रखा था एकदम खौलता हुआ पानी था, हाँ पर ये तो गैस पर ही रखा है तभी लाजो, कुशल और गुड़ी भी वहां आ जाते हैं क्यों रखा? मैं किचन में कुछ लेने आई थी तभी उपर वाली अलमारी से समान निकालते वक्त मेरा हाथ इस बरतन पर गया देख ले लाजो, तेरी बड़ी बहु मुझे जान पूच कर परिशान करना चाहती है, ये चाहती है कि मैं मर जाऊं कलकी, तुम्हें पता है न कि तुम्हारी दादी मा की तवय तवी सही नहीं है कम से कम कुछ बातों का तो ध्यान रखा करो ठीक है माजी, माफ कर दीजे, गलती हो गई माँ उसने जान पूच कर तो नहीं किया न, अब गरम पानी का बतन गैस पर रखना गलती तो नहीं है तू चुप रहे, जब देखो अपनी पतनी की साइड लेता रहता है हाँ, ये कल की है मुझे मालना चाती है, वरना इस घर में मेरा दुश्मन कौन है, बताओ ऐसा नहीं है माजी, नहीं नहीं लाजो, तू नहीं समझ रही, डायन है ये डायन, हम सब को खा जाएगी दादी मा, बहुत हो गया बापका लाजो, मैं तुझे बताने वाली थी, कल मैंने अपने कमरे में रात को तीन बजे इसे देखा था, इसने अपनी लाल वाली साड़ी पहनी थी, तूने तो वो साड़ी देखी है ना इसकी क्या? रात के तीन बजे? हाँ लाजो, यही है वो जो मुझे डराती है अब मुझे पक्का यगीन हो गया है सासु मा, तीन बजे तो मैं अपने कमरे में सो रही थी और मैं भला दादी मा के साथ ऐसा क्यों करूँगी? दादी मा, अब तक आपने कल्की को जो कुछ भी कहा, मैंने सुना और सहा भी, लेकिन आप मैं बिल्कुल भी नहीं सहूंगा मैंने कल्की से इसलिए शादी नहीं की थी, कि आप दोनों इसे रोज सुनाए, और इसकी बेज़ती करें हाँ दादी मा, आप बेवज़े भावी को क्यों डाटती रहती है, और ये सब डायन वायन ये क्या है हाँ दादी मा, जे ठानी जी ऐसा क्यों करेंगे वहीं ये सारी बाते सुनकर कल्की फूट फूट कर रो रही थी और रोए भी क्यों न, ऐसे गंदे इल्जाम जो उस पर लग रहे थे रोना तो आना ही था, मुझे तो कुछ समझ नहीं आ रहा क्या हो रहा है, इसमें समझना क्या है, ये कल्की ही मुझे मानना चाती है मैंने कहा न, और अब मयूरेश से सहा नहीं जाता तो वो अपनी पत्नी को लेकर अपने कमरे में चला जाता है मा जी बस भी कीजिए, आप अपना ध्यान रखिए, चलिए कमरे में, आपकी दवाई का टाइम हो गया है लाजो तू मेरी बात समझ क्यों नहीं रही है, मैंने कहा न, सब ठीक हो जाएगा चलो कमरे में, तो लाजो अपनी सास को उसके कमरे में ले जाती है और उसे दवाई देती है सासुमा, ये दवाई खाईए और थोड़ा आराम करिए, मैं अभी आती हूँ उसी रात दस बजे उसा को फिर से अपने कमरे में लाल साडी पहने एक लड़की दिखाई देती है लेकिन चहरा नहीं दिखता, उसा बहुत डर जाती है और भागते वे लाजो के कमरे में जाती है आ, लाचो बचा ले, बचा ले, वो फिर से लाल साडी बहन कर आई थी, ये सब कल्की कर रही है, ये जरूर इसने किसी को इस काम के लिए पैसे दिया होंगे माजी, शांत, शांत, रुकिये, हम आपके कमरे में चलते हैं और देखते हैं कि आखिर कौन है माजी, भूत, वूत, कुछ नहीं होता है, और हाँ, अगर कोई आपके साथ गलत कर रहा है, तो इस बात का पता हम जल्दी लगा लेंगे नहीं, और उशा डर के बाहर भाग जाती है, पूरा परिवार बाहर आ जाता है, वहीं पूरे महले वाले उशा को ही देख रहे थे, जो की पागल की तरह यहां वाँ भाग रही थी हे भगवान, मयूरेश बेटा, जा लेकर आ दादी को हाँ, सब देख रहे हैं, चलो भईया वहीं मयूरेश और कुशल अपनी दादी मा को समझा वुजा कर घर वापस ले आते हैं, और जैसे तैसे उशा को सुला देते हैं, आज तो महले वालों के सामने तमाशा बन गया हमारा हाँ मा, वाकई में, घर में चली रहा था, अब बाहर भी नाटक कर दिया दादी मा ने, मा अब आप दादी मा को समझा लिए, वगर ऐसा ही रहा तो उनकी तवित और भी बिगड़ जाएगी, मा उन्हें किसी अच्छे साइकेटरिस के पास ले जाना होगा नहीं बेटा, ये कैसी बाते कर रहा है तू, कोई अपनी दादी मा के लिए ऐसा बोलता है क्या, मुझे तो डर लग रहा है कि कहीं घर में वाकई कोई आत्मा तो नहीं, हमें किसी बाबा के पास जाना चाहिए मा, अगर इस घर में वाकई में कोई आत्मा है, तो सिर्फ दादी मा कोई क्यों दिखती है, हमें क्यों नहीं दिखती, कमाल है, और क्या मा, और बाबा बाबा के चक्कर में मत पढ़िये, आपको पता है न, वो पडोस वाली आंटी भी बाबा के चकर में पढ़ गई थी, औ और अगली सुवे फिर से उशा चिलाते हुए भाग कर कमरे से बाहर आती है। लाजो, लाजो, रात में मैंने बच्चे के रोने की आवाज सुनी। लाजो, अच्छा पर बच्चा तो है ही नहीं हमारे घर में, ना पडोस में। मैं अपनी गलती कबूल करती हूँ। लेकिन मुझे ये बात नहीं पता थी, कि उसके पेट में बच्चा है। माफ कर दो मुझे, मुझे लगता है उसी बच्चे की आत्मा मुझे परिशान कर रही है। उशा की ये बात सुनकर सब हैरान हो जाते हैं और सभी लोग उशा को खुब नफरत से देखते हैं। कल की रोने लग जाती है। क्यूँ दादी मा, क्यूँ। यकीन नहीं होता कि हमारी घर का सदस्ते ऐसा करेगा, दादी ऐसा करेगी। अपनी दादी मा को माफ कर दे मयूरेश बेटा, माफ कर दे। और तभी उशा फिर से चीखने चिल्लाने लगती है। भाईया, इन्हें डॉक्टर के पास लेकर जा नहीं होगा अभी। हाँ, दिमाग पर असर हो गया है दादी के। मैं और भाईया जाते हैं, आज आएंगे थोड़ी देर में। ठीक है, इनका ध्यान रखना बेटा। और दोनों जैसे तैसे करके उशा को लेकर अस्पताल के लिए निकल जाते हैं। तभी कलकी को उसकी ननद माहिरा की कॉल आती है। बोलिए ननद जी, माहिरा की सास घबरा कर कहती है। कलकी बेटा, मैं हूँ माहिरा की सास। दरसल मा कलकी एकदम शौक्ट हो जाती है और जल्दी अपनी सास। मा के साथ हॉस्पिटल पहुचती है। तो आखिर माहिरा को किस ने जान से मारने की कोशच की थी। और क्यूं। कलकी और लाजो माहिरा को देखने के लिए हॉस्पिटल पहुच गए थे। वहाँ उनको इंस्पे पर पीछे से पत्थर से वार कर दिया। ये भगवान वो तो शुकर है मेरी किसमत अच्छी है। पास से एक आदमी गुजर रहा था उसने मेरी मदद की। उस आदमी को देखती है वो वहाँ से भाग गया। फिर इसने हमें फोन करवाया। हम जल्दी से आ गए यहां। जै जरूर ठीक है अब मैं चलता हूँ। ननत जी आखिर ये सब किस ने किया होगा। हमारे परिवार का तो कोई दुश्मन भी नहीं। हाँ भाबी और हमारे खांदान में भी कोई ऐसा नहीं है जो हमसे बदला लेना चाहे। वहीं तो मुझे तो किसी पर शक नहीं हो रहा। अरे बेटा कहीं तेरे ओफिस का कोई आदमी तो नहीं। अच्छे से याद कर बेटा। हा ननत जी। नहीं मा वहाँ भी ऐसा कोई आदमी नहीं जिस पर मुझे शक हो। अच्छा छोड़ तू अपना ध्यान रख तू टेंशन मतले आराम कर इंस्पेक्टर साब उसे पकड लेंगे। यहाँ पर सभी लोग माहिरा के लिए बहुत परिशान हो रहे हैं। वहीं दूसरी और मयुरेश और कुशल उशा को लेकर घर आ चुके हैं। घर आते ही उनको माहिरा के बारे में पता चल जाता है। और वो दोनों भाई भी अपनी बहन को देखने के लिए हॉस और माहिरा भी अपने ससुराल में थी। एक हफता शान्ती से बीच जाता है। एक दिन कुशल अपने काम से वापस लोट रहा था और आज उसे थोड़ी देर भी हो गई थी और उपर से बीच रास्ते में ही उसकी गाड़ी पंक्चर हो जाती है। अरे यार वैसे ही लिट हो रहा हूँ आज गाड़ी और पंक्चर हो गई। कुशल गाड़ी से निकलता है और गाड़ी का टायर चेक करने लगता है कि तब ही पीचे से कोई आता है और उसकी सरपर बड़े से पत्थर से वार कर देता है। और वहीं कुशल की मौत हो जाती है। पहले मेरी बेटे की साथ असा हुआ और अब मेरा बेटा गाइव है। पता नहीं इस घर को किसकी नजर लग गई है। ही प्रभू, मेरे बेटे को बचा लीजिये। चिंता मत करिये मा जी, जेट जी ने पुलिस को कॉल कर दिया है। हा मा, चिंता मत करिये, सब ठीक हो जाएगा, मैं भी जाता हूँ कुशल को ढूणने। और मैयुरेश अपनी गाड़ी लेकर उसे ढूणने के लिए चला जाता है। लाजो, ये सब तेरी बड़ी बहुई कर रही है। वो मुझे पागल साबित करना चाहती है और तेरे पूरे परिवार को खत्म कर देना चाहती है। अभी भी वक्त है। संभल जा लाजो। लाजो, लाजो कुछ नहीं बोलती और चुपचाव अपनी सासुमा की बात सुनती रहती है। शायद उसको अपनी सासुमा की बाते सही लग रही थी। पर सच क्या था? इन सब के पीछे कौन था? ये जानेंगे हम इस कहानी के अंत में। आप प्लीज मुझे पर यकीन कीजिए। मुझे कुछ नहीं सुनना, मुझे मेरा बेटा चाहिए। पता नहीं किस हाल में होगा। अगर वाकर में इन सब चीजों के पीछे तेरा हाथ है ना, तो मैं तुझे जिन्दा नहीं छोड़ूँगी। देख ले ना, चली जा यहा आजाता है, कुशल नहीं मिलता, अगली सुभर इंस्पेक्टर मर्योरेश को कॉल करता है और उसे बताता है कि कुशल की लाश मिली है, यह सुनकर तो लाजो का रो रोकर बुरा हाल हो जाता है, यह सुनकर सब का दिल दहल जाता है, हे भगवान यह तुने क्या किया, उसके कौन टाल सकता है, खेर इस बात को कुछ हफते बीच जाते हैं, तो एक दिन मयूरेश, लाजो और कल की किसी काम से गाउं जाने की तैयारी कर रहे थे, संभल कर जाना सभी ध्यान से, हाँ माजी, आप चिंता मत करिए, हम लोग कल ही वापस आ जाएंगे, और हाँ, आप अप अपनी दवाईयां टाइम से लीजेगा, मैं हूँ दादी मा के साथ, आप चिंता मत कीजे माजी, हाँ ठीक है, मयूरेश बेटा, ध्यान रखना, उशा बार-बार मयूरेश से बोलने की कोशिश कर रही थी, लेकिन मयूरेश उनसे बिल्कुल भी बात नहीं कर रहा था, और मयूरेश गाड़ी स्टार्ट करता है, और सभी लोग गाउं के लिए निकल पड़ते हैं, चलिए दादी मा, आप खाना खा लीजिए, हाँ चल, गुड़ी उशा के लिए खाना लगाती है, और दोनों मिलकर साथ में खाना खाते है, शाम हो जाती है, और तभी गुड़ी के सासुमा की कार एक्सिडेंट में मौत हो गई है, किसी ने उनकी गाड़ी का ब्रेक फेल कर दिया था, क्या, हे भगवान, क्या आपको किसी पर शक है, कि कौन कर सकता है, नहीं, वैसे भी आपको तो पता ही है, कि कुछ दिनों से हमारे घर में कुछ भी ठीक नहीं चल रहा है हाँ, ये वही होगा, जिसने मेरे पोते कुछल को मारा है, इंस्पेक्टर साब, आप लोग क्या कर रहे हैं, जल्दी से खूनी को पकड़िये ना अब टेंशन मत लीजिए, मैं आपके दर्द को समझ सकता हूँ, मैं भी कोशिश का रहा हूँ कि जल्द से जल्द वो खूनी पकड़ा जाए हाँ साब, जल्दी पकड़िये, नहीं तो वो हम दोनों को भी मार देगा, हाँ प्लीज सर हम, अभी उन तीनों की बॉड़ी हमारे पास ही रहेगी, पहले पोस्ट मार्टम होगा, तब बॉड़ी आपके हवाले की जाएगी, अब आप लोग अपने घर चले जाएए जी इंस्पेक्टर साहब, दोनों घर चली जाती है, रात हो जाती है, और उशा अपने कमरे में सोने के लिए चली जाती है, और तब उसे फिर से वही लाल साडी पहने कोई लड़की दिखाई देती है, वो बहुत डर जाती है, और चिल्ला कर गुड़ी की पास आ जाती है, गुड़ी, बेटा कहा है तू, गुड़ी, गुड़ी कहीं नहीं दिखती, तो वो घर का दर्वाजा खोल कर बाहर भागने की कोश्च करती है, लेकिन दर्वाजे पर भी ताला लगा हुआ था, गुड़ी कहा है, तब ही वहाँ गुड़ी आ जाती है, और उसने वही लाल साड़ी पहनी है, बतलब गुड़ी ही वो लड़की थी, गुड़ी, तो, ये तो थी, तो मुझे डरा रही थी, लेकिन क्यों, हाँ, मैं ही थी, तब ही गुड़ी अपना हाथ आगे करती है, और उसके हाथों में चाकू था, उशा घपरा जाती है, ये, ये क्या, वो मुझ से बदला लेकर रहूंगी, बागल हो गये क्या, तुने उस दिन गाउवालों को जगा कर अच्छा नहीं किया, तेरी वज़े से पुषपा दीदी के बॉइफ्रेंड को मेरे मामा ने मरवा दिया, और उसके गम में मेरी दीदी ने फासी लगा ली, मामा को जेल जाना पड़ा क्योंकि उनको अपनी जूटी इज़त, मान और शान की पड़ी थी, मुझे माफ कर दे गुड़ी, चाकू फेंग दे, हर्गिस नहीं, पूरा घर तबा हो गया, वो भी बस तेरी वज़े से, अगर उस दिन तुने अपना मूना खोला होता, तो शायद आज ऐसे हाल जात नहीं होते, और ना ही तू अभी मेरे हाथों मारी जाती, नहीं बिटा, ऐसा मत कर, मुझे माफ कर दे, मैं हाथ जोड़ती हूँ, तुझे और माफी, तुझ जैसी डायन को तो मारना ही चाहिए, तू कितनी बेवखूव है, तेरे परीवार वाले इतने अच्छे हैं, लेकिन तू उनके साथ कितना बुरा विवार करती है, लेकिन इसमें तेरी क्या गलती, तू है ही ऐसी, है ना, गुट्टी उससे मारने के लिए आगे बढ़ती है, अब तो भी बंदूप चलती है, गुट्टी चोड़कर पीछा मुड़ती है, वो देखती है कि वहाँ इंस पेल की थी कार की, हमें पता था, लेकिन मैंने आधी रात में ही ब्रेक्ठिक कर ली थी, गुट्टी मुझे तुम पर शक तभी से हो गया था, जब एक दिन मैंने तुम्हें मारकेट में देखा था, तुम्हें तो अंग्रेजी नहीं आती थी, लेकिन तुम वहाँ पर माचा मारती है, तुने मेरे घर को बरबाद कर दिया, अब देख, तेरे साथ क्या होता है, मैंने जो किया अच्छा किया, मुझे कोई पच्चतावा नहीं है, इंस्पेक्टर साहब ले जाए इसे, और इसे कड़ी से कड़ी सजा दिलवाईए, चलो हमारे साथ, इंस्पेक् आज में बोलूँगा, क्यों दादी मा, अब तो आपको यकीन हो गया आना, कि कलकी कितनी अच्छी बहु है, और आपसे नजाने कितनी गलतिया हो गई है, हाँ बेटा, बोल, बोल, मैं अपनी गलती स्विकार करती हूँ, माफ कर दे कलकी बेटा, और उशा कलकी को गले लग अच्छी बहु थी, और हमेशा रहेगी, इस घटना के बाद सभी लोग हसी खुशी एक साथ रहते हैं, दोस्तों कैसी लगी आपको हमारी ये स्टोरी, प्लीज कमेंट बॉक्स में जरूर बताईएगा, थैंक्स पर वाचिंग